और सभी मनुष्यों से सनातन संस्कृति के मानने वालों से कहूँगा कि आप जहां भी रहते हैं पूरे भारत में पूरे विश्व में आपके अनजदीक जहां भी गव सालाएं हों आप जाईए और गव सालाओं का हाल देखिए गव सालाग चलाने वाले लोग ऐसी बीमारी जबाती है न तो कम पढ़ जाते हैं उनका दोस नहीं है एक साथ गाये आचार बीमार होगे इकल दस होगे पर सों बीस तो आदमी ठक जाता है गाये इतना बजंदार होती है उठाना बिठाना लिटाना बड़ा मुश्किल पढ़ता है तो कैसे भी आदमी कम पढ़ जाता है साधन कम पढ़ जाते हैं तो हमें मदद करनी चाहिए राजिस्थान में गाय मरी बुरी बात है पर किशी ने मारी नहीं न पर राजनीती के करण हला बोल हो रहा था बोला चाली हो रही थी आरोप लग रहे थे कौन है जो गाय को मारना चाहेगा हिंदूओं में तो कोई नहीं है ऐसा और जो गाय को को मारना चाहते हैं उनको कसाई कहते हैं चाहे वो हिंदू हो चाहे कोई और हो उसका नाम ही कसाई है इसलिए एक बार हम सब सारे हिंदुस्तान सारे विश्व से प्रार्तना करें कि सब गव माता की रक्षा के लिए आगे आएं बंदु वो कहीं कहीं बड़ी सुविधा हैं ज क्योंकि यूपी से राजिस्थान तक जब हम डॉक्टर ला सकते हैं तो और भी कुछ जरुएत पड़ेगी वो साधन कर सकते हैं पर बाकी गउसाला में साधनों की कमिया हैं जहां भी आपको लगे के नजदीक परिशानी हैं वहां सयोग करें और आपतिकाल में दुख में बी पखडा दूर करने वाले तेरा दुख दूर करेंगे सुख बोयेंगे सुख काटेंगे दुख बोयेंगे दुख काटेंगे किसी भी जीव को मरने के लिए नहीं छोड़ना उसे बचाने का प्रियत्न करना जन्म मरन अपने हाथ में नहीं है पर उनको प्रसंद रखना उनक दगतीर मूल व्याप्तम येवे सव्यदर्शिताम भगवार स्री कृष्ण को भीष्ण ने सो जन्म की याद बताई तो भीष्ण को कृष्ण जी ने उनकी पिछली जन्मों की याद कराई और कहा अब तुमारा अंतिम जन्म है भीष्ण अब तुम मुक्त हो गए सब संस्कार तुमारे समप्त हो गए देखिए पिछली जन्मों की करमों को भोगते भीष्ण को इतने जन्म लेने पड़े और भगवान कहते हैं कि सौ जन्म नहीं तुमने सौ जन्मों से जाधा तो मनुष्ण की रूप में जन्म लिया है और बाकी तो छोड़ो कितनी बार भीष्ण मरी साइकिल हो गए पर करम ने पीछा नहीं छोड़ा ये कथा मैं इसलिए सुनाता हूं हर बार क्योंकि आपके दिमाग में बैठे और आप करम से मुक्त हों क्योंकि करमस्य सुभब्न वेदितां करमस्य भी करम सुधानां करम वो हैं जो बंधन से मुक्त करे और करम वो भी है जो बंधन से बांधे महात्मा इंद्रदेव से लेकर के जितने पुरान और गरंत हैं ये करम मुक्त करने का ज्ञान देते हैं बंधने का ज्ञान नहीं देते हैं रशी बांधने का काम करती है और कैची अचा आज तक तुमने किसी कैंची को जोड़ते देखा है वो चल रही हो और कपड़ा जोड़ रहा हो नहीं कैंची नाम ही खत्म हो जाएगा कैंची का मतलब है कतरनी और कैंची उसका नाम क्यों पड़ा है क्योंकि आवाज करती है कच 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 इसलिए कहची बोजते है उसके नाम उसका कतर नहीं है आवाज करती है इसलिए उसका नाम बदल गा पर वो जोडने का काम नहीं करते है काटने का काम करती है अलग करने का और सुई कैंची से छोटी होती है और बहुत छोटी बहुत छोटी इतनी छोटी के एक कैंची छोटी से छोटी कैंची से कम सो दो सुई बन जाएंगे इतनी छोटी वो जोडती है वो सिलती है छोटे ही सही पर हम सिलने का काम करें काटने का काम तोडने का काम अलग करने का काम नहीं करें इसलिए कर्म हमारे ऐसे होने चाहिए बंदू हो जो हमें मुक्त कर दें आज मैं सुभे थोड़ा जल्दी उठ जाता हूं तो ब्यायाम शायाम करके थोड़ा सा काड़ा पीके आदा घंटा आराम करता हूँ फिर इश्णान करता हूँ सरीर को ठंडा कर लेते हैं फिर इश्णान करो जिससे जखन, पानी, सर्द, गर्म ना हो कुछ समय थोड़ी टीवी लगा लेते हैं तो आज मैं साइन्स का एक चैनल देख रहा था उसमें बता रहे थे उन्होंने टेश्टे बेवी जो आता है साइन्स में जो बच्चा पहदा होता टीवी में उस पे वो क्रिया साइन्स बता रहे थे और मेरा नियम है कि साम को नियूस दिन में कथा नहीं रही तो मेरा एड वैड देखता हूं संसकार टीवी पे क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है पट्टी में क्या आ रहा है एड में कौन से गाउं की कथा का दिखा रहे हैं नहीं दिखा रहे हैं कितनी बार चल रहा है और शुबह थोड़ा सा साइन्स खाली दिमाग में विज्ञैन की कुछ बहते हैं टीवी में बड़ी बड़ी हाँ आती हैं तो वो दिखा रहे थे वो दिखाते दिखाते उन्होंने टीव पर छोटी से कहची चला रहा था वेज्ञैने कोई और उसमें से बच्चा जो है बाहर निकल रहा था खुद से कहची पहले तो मुझे समझाई नहीं कि यह किसकी उपर क्या चल रहा है वह ऐसे फूट सी पकड़ रखी थी छोटी सी फूट मतलब पकी ककड़ी टाएं फिर जब उन्होंने केची चलाई ऐसे ऐसे करी तो मुझे समझ गया कि यह ट्यू है तो उसमें से जब बच्चा निकला तो उ को खुशी होती है घर में पोता हो जाएं बहु के बच्चा हो जाएं हम दावत करते हैं गाओं जिमाते हैं बंडारा करते हैं दोल बजवाते हैं बैंड बजता हैं कुवा पुझवाते हैं पोखरे पुझवाते हैं हमें अनन्द होता है पर जिसके लिए तुम गारे बजा होता है तो उसके उपर वो कह रहे थे कि बच्चा जब उसमें होता है तो उसको इतनी पीडा होती है इतनी पीडा होती है कि एक साथ एक आदमी के ऊपर एक लाख तृशूल अब बताव अरे चार पांच बलेट मारदो जंदे आदमियों चिलाता फिरता है एक चाकू मारदो रोता चीक चिलाता है और वो कह रहे थी कि करोडों बल्लम को इस्तुर्सूल गुसर दे इतनी पीडा जिस आदमी को होती है लाखों त्रिशूल के लग जाने से उतनी पीडा मा के गर्व में हमको होती है इतना दर्द इतना पीडा नौ महीने तक अपो दंड हमें भोगना पड़ता है इसलिए मातमा इंदर देव कह रहे हैं कि जन्म मर्ण से कैसे भी छुटकारा मिलना चाहिए